नमस्कार, NCERT Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह है क्लास सिक्स की संस्कृत की किताब Ruchira का पाठ एक, chapter 1, shabd parichay। इस वाली फोटो को देखिए, इससे रिलेटेड कुछ सवाल पूछे गए हैं। एषः कः, यह क्या है? एषः चषकः, यह गिलास है। किम एषः बृहत्, क्या यह बड़ा है? न एषः लघु, नहीं यह छोटा है। यहाँ जो इतने प्रश्न हैं ये इस पिक्चर के रिगार्डिंग है। सः कः, वह कौन है? सः शौचिकः, वह दर्जी है। शौचिकः किम करोति, दर्जी क्या करता है? किम सः खेलति, क्या वह खेल रहा है? न सः वस्त्रम सीव्यति, नहीं वह कपड़े सिल रहा है। एतौ कौ, ये दो कौन है? एतौ शुनकौ स्तः, ये दो कुत्ते हैं। किम एतौ गर्जतः, क्या ये गरजते हैं? न एतौ उच्चैः भुक्तः, नहीं ये दोनों जोर जोर से भौंकते हैं। तौ कौ, वे दो कौन हैं? तौ बलिवर्दौ स्तः, वे दो बैल हैं। किम तौ धावतः, क्या वे दोनों दौड़ रहे हैं? न तौ क्षेत्रम कर्षतः, नहीं वे दोनों खेत जोत रहे हैं। एते के, ये क्या हैं? एते स्यूताः सन्ति, ये थैले हैं, ये बैग हैं। किम एते हरितवर्णाः, क्या ये हरे रंग के हैं? नहीं एते नीलवर्णाः सन्ति, नहीं ये नीले रंग के हैं। ते के, वे कौन हैं? ते वृद्धाः सन्ति, वे बूढ़े हैं। किम ते गायन्ति, क्या वे गा रहे हैं? नहीं ते हसन्ति, नहीं वे हंस रहे हैं। आप देखेंगे यहाँ इस ग्लास के केस में और दर्जी के केस में एषः और सह का इस्तेमाल किया गया है, मतलब यहाँ एक वचन की बात हो रही है। इस फिगर में भी एक ही चीजें हैं, जैसे कि यहाँ एक ग्लास है, यहाँ एक दर्जी है, इसलिए सह कहा गया है या फिर एषः कहा गया है। वहीं दूसरे केस में दो कुत्ते हैं और दो बैल है, इसीलिए यहाँ पे तौ का इस्तेमाल है। कुत्तों के लिए ए तौ कहा गया है क्योंकि ये दो हैं। उसी तरह बैल के लिए भी तौ कहा गया है, ये द्विवचन है। दो लोगों के लिए हम द्विवचन लगाते हैं, तो दो कुत्ते हैं इसलिए ए तौ, दो बैल हैं इसलिए तौ। उसी तरह यहाँ दो से ज़्यादा बैग हैं या फिर यहाँ दो से ज़्यादा बूढ़े हैं, इसीलिए इनके लिए ते लगाया गया है, सह तौ ते, ये बहुवचन है। दो से ज़्यादा चीज़ जब होते हैं तब हम बहुवचन लगाते हैं, इसीलिए यहाँ पे ए ते कहा गया है और लोगों के लिए ते का इस्तेमाल हुआ है। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ आ रहा होगा। आइए अब प्रश्न अभ्यास की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि उच्चारण करना है, उच्चारणम कुरुत, इनका उच्चारण कीजिए। छात्रः, गजः, घटः, शिक्षकः, मकरः, दीपकः, मयूरः, बिड़ालः, अश्वः, शूकः, मूषकः, चंद्रः, बालकः, चालकः, गायकः, इस तरह आप उच्चारण कर सकते हैं। चित्राणि दृष्ट्वा पदानि उच्चारयत। फोटो देख के इन शब्दों का उच्चारण कीजिए। तो यहाँ एक किसान है, कृषकः, यह एक बैल है, सांड या बैल को वृषभ कहते हैं। ये भालू है, इसके लिए भल्लुकः, यहाँ ये मेंढक है, मंडुकः, ये कबूतर है, कपोतः, यहाँ पलंग है, पर्यंकः, ये दूरभाष है, टेलीफोन है, दूरभाषः, ये कौवा है, काकः, ये दर्जी है, शौचिकः। दूसरा प्रश्न है, वर्ण संयोजनेन पदम लिखता। इन वर्णों को जोड़ के शब्द बनाकर लिखना है। यथा का मतलब है जैसे कि एग्जाम्पल के लिए यहाँ एक दे रखा है, च हलंत प्लस अ मिलके पूरा च बनता है, मूर्धन्य श हलंत प्लस अ मिलके पूरा मूर्धन्य श बना, और क हलंत प्लस अ मिलके पूरा कह बना, तो च श कह चषकः ऐसे शब्द बनता है। उसी तरह अगर हम अगले को देखेंगे तो स हलंत प्लस औ मिलके सौ बनेगा, च हलंत प्लस ई मिलके च हरसिकार बनेगा, क्योंकि ये ई छोटी ई है इसलिए इसमें हरसिकार की मात्रा आएगी, और क हलंत प्लस अह मिलके कह बनेगा। इसीलिए ये दो शब्द सौ बनाते हैं, च प्लस ई च हरसिकार बनाता है और क प्लस अह कह बनाता है, तो शब्द बनता है सौचिकः मतलब दर्जी, चषकः मतलब ग्लास। श हलंत प्लस छोटी ऊ मिलके श में छोटी ऊ की मात्रा लगेगी, स हरसुकार होगा, सु बनेगा। न हलंत प्लस अ मिलके पूरा न बनेगा, क हलंत प्लस औ मिलके कौ बनेगा, पूरा शब्द बनेगा शुनकौ। शुनकौ का मतलब कुत्ते, दो कुत्ते। ध हलंत प्लस आ मिलके धा बनेगा, व हलंत प्लस अ मिलके पूरा व बनेगा, त हलंत प्लस अ मिलके तह बनेगा, पूरा शब्द धावतः बनेगा। इसका मतलब है दौड़ता है। व हलंत प्लस री मिलके व्री बनेगा, द हलंत प्लस ध हलंत प्लस आ मिलके धा बनेगा, द ध आकार हलंत, ये पूरा शब्द बनेगा इन तीन शब्दों को जोड़कर। और जब ये सारे जुड़ेंगे तो वृद्धाः बनेगा, बूढ़े लोग। ये बहुवचन है, मतलब दो से ज्यादा बूढ़े लोग। ग हलंत प्लस आ मिलके गा बनेगा, य हलंत प्लस अ मिलके य बनेगा, पूरा य। न हलंत प्लस त हलंत प्लस छोटी ई मिलके अंति बनेगा, इसमें हरसिकार होगा क्योंकि यहाँ छोटी ई है, और पूरा शब्द बनेगा गायंती। तो आप साथ में पेंसिल से अपने बुक पे भी लिखते जा सकते हैं। पदानाम वर्ण विच्छेदम प्रदर्शयत, शब्दों का वर्ण विच्छेद करके दिखाना है। यहाँ एग्जाम्पल के लिए लघु का वर्ण विच्छेद करके दिखाया गया है कि लघु टूटेगा तो किस तरह बनेगा। जिस तरह हम यहाँ टूटे हुए वर्णों को जोड़कर शब्द बना रहे थे, उसी तरह यहाँ शब्द को वर्णों में तोड़ना है। तो अगर लघु को तोड़ना होगा तो पहले ल को लेंगे। ल दो शब्दों से बना है, ल हलंत प्लस अ मिलके पूरा ल बनता है, घ हलंत प्लस छोटी उह मिलके बनेगा घोह बनेगा, और ये दोनों शब्द मिलके लघु बन जाएंगे। लघु का मतलब छोटा। उसी तरह बाकी शब्दों के वर्ण विच्छेद भी मैंने कर रखे हैं, थोड़ा जूम करता हूँ।
अगला शब्द है सीव्यति। अब देखेंगे स में दीर्घ इकार है, इसीलिए हम सी जब वर्ण को पकड़ेंगे तो स हलंत प्लस बड़ी ई लिखेंगे, जिससे मिलाकर सी बनेगा, स दीर्घ इकार। उसी तरह व्य है, संयुक्ताक्षर है, तो व हलंत प्लस य हलंत प्लस अ मिलके बनेगा व्य। और त में हर सीकार की मात्रा है, छोटी ई की मात्रा है, तो त हलंत प्लस छोटी ई त में हर सीकार लगाएगी और पूरा शब्द सीव्यति बन जाएगा इस तरह। अगला शब्द है वर्णा। पहले व को लेंगे, व में व हलंत प्लस अ मिलके पूरा व बनाता है। अगला वर्ण है ऋणा, तो यहाँ र आधा है क्योंकि ऊपर लगा है, इसीलिए र हलंत प्लस ण हलंत प्लस आ, ये ऋणाह बनाता है और पूरा शब्द वर्णाह बनता है। अगला शब्द है कुक्कुरौह, बहुत सारे कुत्ते, बहुवचन है ये। सबसे पहला वर्ण कु को लेंगे, क में छोटी ऊ की मात्रा है तो क हलंत प्लस छोटी ऊ, क में हर्षुकार लगाती है। अगला वर्ण हम कक्कू को लेंगे, इसमें एक क हलंत एक दूसरा क हलंत प्लस छोटी ऊ की मात्रा क्योंकि यहाँ हर्षुकार है, तो ये कक्कू बनाएगी। और अगला वर्ण लेंगे रऊ, र हलंत प्लस औ, ये रऊ बनाती है और पूरा शब्द कुक्कुरऊ बनेगा। अगला शब्द है मयूरा। पहले शब्द म को लेंगे, म हलंत प्लस अ पूरा म बनाएगा। य में दीर्घोकार की मात्रा है तो य हलंत प्लस बड़ी उ लिखेंगे तो यू बनेगा और राह के लिए र हलंत प्लस आह लिखेंगे तो राह बनेगा और पूरा शब्द मयूराह बनेगा, इसका मतलब मोर। अगला शब्द है बालकः। ब हलंत प्लस आ लिखने से पहला वर्ण बा बनेगा। ल लेंगे तो ल हलंत प्लस अ मिलके पूरा ल बनेगा और क हलंत प्लस आह लिख के पूरा काह बनेगा और सारे वर्ण मिलके बालकाह बनाएंगे। तीसरा प्रश्न है उदाहरणम दृष्ट्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। जैसा उदाहरण में दिया गया है उसे देखकर, यथा का मतलब ही होता है एग्जाम्पल के लिए, तो जिस तरह यहाँ एग्जाम्पल में दिया है बाकी भी हमें भरने हैं। तो जिस तरह चषकः चषकौ चषकाः है, एक गिलास दो गिलास और बहुत सारे गिलास, उसी तरह बलिवर्दः बलिवर्दौ बलिवर्दाः, एक बैल दो बैल और बहुत सारे बैल। उसी तरह शुनकः शुनकौ शुनकाः, एक कुत्ता दो कुत्ते बहुत सारे कुत्ते, एक वचन द्विवचन बहुवचन। मृगः मृगौ मृगाः, एक मृग एक हिरन दो हिरन बहुत सारे हिरन। शौचिकः शौचिकौ शौचिकाः, एक दर्जी दो दर्जी बहुत सारे दर्जी। मयूरः मयूरौ मयूराः, एक मोर दो मोर बहुत सारे मोर। अगला प्रश्न है चित्राणि दृष्ट्वा संस्कृत पदानि लिखत। चित्र देखकर इनके लिए क्या संस्कृत शब्द है वो लिखना है। तो ये हाथी की फोटो है, हाथी को संस्कृत में गजह कहते हैं। ये एक कौवे की फोटो है, कौवे को संस्कृत में काकः कहते हैं। ये चंद्रमा की फोटो है, इसे संस्कृत में चंद्रः कहते हैं। नीचे ये एक ताले की फोटो है, इसे संस्कृत में तालह कहते हैं। ये एक भालू की फोटो है, इसे संस्कृत में भल्लुकः कहते हैं। ये एक बिल्ली की फोटो है, इसे संस्कृत में बिड़ालह कहते हैं। अगला प्रश्न है चित्रम दृष्ट्वा उत्तरम लिखता। फोटो देखकर हमें आंसर लिखना है। जिस तरह एग्जाम्पल के लिए यथा में दिया है कि बालकः किम करोति, फोटो देख के हमें लग रहा है कि बालक पढ़ाई कर रहा है, बालकः पठति। अगला प्रश्न है कि अश्वौ किम कुरुत, घोड़े को देखेंगे तो ये दो घोड़े क्या कर रहे हैं? दौड़ रहे हैं। तो हम लिखेंगे कि अश्वौ धावतः, घोड़े दौड़ रहे हैं। अगला प्रश्न है कुक्कुराः किम कुर्वन्ति, ये कुत्ते क्या कर रहे हैं? दो से ज्यादा कुत्ते हैं इसलिए कुक्कुराः बहुवचन, तो ये कुत्ते भौंकते हैं तो कुक्कुराः बुक्कन्ति, बुक्कन्ति मतलब भौंकना। अगला प्रश्न है छात्रौ किम कुरुत, विद्यार्थी क्या करते हैं? छात्रौ पठतः, स्टूडेंट्स पढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कृषकः किम करोति, किसान क्या कर रहा है? किसान क्षेत्रम कर्षति, किसान खेत जोत रहा है। गजौ किम कुरुत, दो हाथी क्या कर रहे हैं? गजौ चलतः, हाथी चल रहे हैं। पदानि संयोज्य वाक्यानि रचयत, इन दो पदों को जोड़ के वाक्य बनाना है। तो गजाह, बहुत सारे हाथी क्या करेंगे? चलेंगे। गजाह चलंती, आप देखेंगे कि गजाह भी बहुवचन है, गजह गजौ गजाह, और चलंती भी बहुवचन है, चलती चलतः चलंती, है ना। उसी तरह सिंहौ, ये द्विवचन है, सिंह सिंहौ सिंहा, तो ये द्विवचन है, तो सिंहौ क्या करेंगे? गर्जतः, गर्जति गर्जतः गर्जंती, यानी द्विवचन है और सिंह भी द्विवचन है, तो दोनों को मिला दिया तो हमारा वाक्य बन जाएगा। गायकः, एक गायक है तो गायति, ये एक वचन है, गायति गायतः गायन्ति, गायकः गायकौ गायकाः, तो एक वचन को एक वचन से मिला दिया, गायक गाता है। बालकः बालकौ पठतः, पठति पठतः पठन्ति, ये द्विवचन है, यहाँ भी बालकौ है, बालकः बालकौ द्विवचन, पठति पठतः द्विवचन, इन दोनों को मिला दिया, हमारा वाक्य बन गया बालकौ पठतः। उसी तरह मयूराः, बहुत सारे मोर, है ना, बहुवचन है, मयूरः मयूरौ मयूराः, तो मयूराः नृत्यन्ति, ये भी बहुवचन है, नृत्यति नृत्यतः नृत्यन्ति, है ना, तो इसको इससे मिला दिया तो हमारा वाक्य बन गया मयूराः नृत्यन्ति, मोर नाच रहे हैं। अगला प्रश्न है मंजुषात पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। इस बॉक्स में से जो शब्द हैं उन्हें चुन के जो खाली स्थान है उन्हें भरना है। तो मोर क्या करेंगे? तो मोर नाचेंगे, मयूराः नृत्यन्ति। हाथी क्या करेंगे? हाथी चलेंगे, तो गजौ चलतः, चलतः को चुन लेंगे हम। वृक्षाः, वृक्ष क्या करेंगे? वृक्ष फल देंगे, वृक्षाः फलन्ति, तो फलंती को हम चुन लेंगे। सिंह क्या करेंगे? सिंह गरजेंगे, तो सिंहौ गरजतः। और वानर क्या करेंगे? वानर खाएंगे। अब सिंह भी खा सकता है, वृक्ष भी खा सकता है, तो यहाँ पे आप इसे छोड़ भी सकते हैं अभी के लिए। हम अगले प्रश्न को अगर देखेंगे तो अश्वः धावती, घोड़े तो दौड़ते हैं, तो धावती को यहाँ चुन लेंगे, तो बाकी जो बचेगा कि वानरः खादति। वैसे आप वचन का ध्यान देके भी इस खादति को चुन सकते हैं, क्योंकि वानरः एक वचन है और खादति भी एक वचन है। वानर भी दौड़ सकते हैं, लेकिन दौड़ना घोड़ों पे ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए आप अश्वा के साथ धावती चुनिए और वानरः के साथ खादति चुनिए। अगला प्रश्न है, सह तौ ते इत्येभ्यः उचितं सर्वनाम पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। सह तौ ते में से जो उचित हो उस सर्वनाम पद को चुन के इन खाली स्थानों को भरना है। तो जिस तरह अश्वः धावती, सह धावती, सह एक वचन है, एक घोड़ा दौड़ रहा है क्योंकि अश्वः एक वचन है, एक वचन के लिए जो सर्वनाम बनेगा वो भी एक वचन में होगा। उसी तरह अगर हम पहले क्वेश्चन को देखें तो गजाह चलंती, तो गजाह क्या है? गजह गजौ गजाह, ये बहुवचन है, बहुत सारे हाथी चल रहे हैं, तो इसके लिए हम क्या लगाएंगे? बहुवचन लगाएंगे सर्वनाम। सह तौ ते यानी ते वाला लगाएंगे, बहुत सारे हाथी चल रहे हैं इसलिए ते चलंती। उसी तरह छात्रौ पठता, छात्र छात्रौ दो छात्र, दो छात्र पढ़ रहे हैं, तो इसके लिए क्या लगाएंगे? द्विवचन लगाएंगे जो दूसरे नंबर पे आता है तौ वाला, इसलिए तौ लगा दिया, दो छात्र पढ़ रहे हैं। वानराः क्रीडन्ति, वानराः मतलब बहुवचन, वानरः वानरौ वानराः मतलब बहुत सारे वानर खेल रहे हैं, तो इसके लिए क्या लगाएंगे? बहुवचन लगाएंगे। सह तौ ते लास्ट वाला, ते क्रीडन्ति वे खेल रहे हैं। गायकः गायन्ति, एक गायक गाना गा रहा है, गायकः एक वचन है, गायकः गायकौ गायकाः, और गायक गाना गा रहा है तो इसके लिए क्या लगाएंगे? सह लगाएंगे, क्योंकि एक गायक है, एक वचन सह सर्वनाम है, इसलिए सह लगा दिया, सह गायति। मयूराः बहुत सारे मोर हैं इसलिए इसके लिए ते लगाएंगे क्योंकि ये बहुवचन है, मयूराः भी बहुवचन है, मयूरः मयूरौ मयूराः, सो मयूराः नृत्यन्ति, मोर नाच रहे हैं, बहुत सारे मोर नाच रहे हैं, इसलिए इसीलिए ते नृत्यन्ति, वे नाच रहे हैं। और इसी के साथ आपका क्वेश्चन खत्म हो जाता है। यहाँ पे ध्यातव्यम है, ध्यान देने वाली बातें हैं। पहला है कि संस्कृते त्रीणि लिंगानि भवन्ति, संस्कृत में तीन लिंग होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग, जिसे हम मैस्कुलिन जेंडर, फेमिनिन जेंडर और न्यूट्रल जेंडर समझते हैं। दूसरी ध्यान देने वाली बात है, संस्कृते त्रयः पुरुषाः भवन्ति, संस्कृत में तीन पुरुष होते हैं। जिस तरह अंग्रेजी में फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन होता है, उसी तरह संस्कृत में भी तीन पर्सन होते हैं, तीन पुरुष होते हैं। प्रथम पुरुष, जब आप अपने बारे में बात करते हैं तो प्रथम पुरुष होता है, आप जिससे बात कर रहे होते हैं, आपके सामने जो होता है, जिसे यू कहते हैं इंग्लिश में, वो यहाँ मध्यम पुरुष होता है। और जिस थर्ड पर्सन के बारे में हम दोनों बात कर रहे होते हैं वो उत्तम पुरुष होता है। प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, ये तीन पुरुष होते हैं संस्कृत में। और संस्कृते त्रीणि वचनानि भवन्ति, संस्कृत में तीन वचन होते हैं। इंग्लिश में दो ही वचन होते हैं, या तो सिंगुलर या प्लूरल। संस्कृत में तीन होते हैं, एक, दो और दो से ज्यादा, कितना भी है ना, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। जैसा हमने सह तौ ते के बारे में बात किया, गजह गजौ गजाह के बारे में बात किया, एक हाथी, दो हाथी और बहुत सारे हाथी। तो मुझे उम्मीद है आपको ये पाठ समझ आया होगा, सारे प्रश्न आपने कर लिए होंगे। आपका कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ आपसे अगले पाठ के वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।